Hello, welcome to ITI study channel. आज के वीडियो में D.C. Generator के वर्गीकरण का जो पिछली वीडियो में मैंने आपको इसका क्लासिफिकेशन बताया था उसके बारे में उसकी डिटेल है जो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं D.C. Generator के वर्गीकरण को। तो पहला इसका है प्राइम मूवर के आधार पर। प्राइम मूवर के आधार पर मैंने आपको D.C. Generator है वह तीन प्रकार का बताया था। एक होता है जल टरबाइन, एक होगा वाष्प टरबाइन और तीसरा होता है डीजल इंजन चलित Generator. तो सबसे पहले जल टरबाइन वाले Generator के बारे में देखते हैं कि इसमें क्या होता है और ये किस तरह से Generator है वो वर्क करता है। तो इसमें आर्मेचर को घुमाने के लिए जल टरबाइन प्रयुक्त होती है। और टरबाइन क्या होता है, एक पंखे से युक्त एक बड़ा पहिया होता है जिसे ऊंचाई से गिराए गए जल प्रपात से घुमाया जाता है। इस प्रकार के विद्युत उत्पादन केंद्रों को जल विद्युत बिजलीघर, इसको इंग्लिश में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर हाउस कहते हैं। और दूसरा है आपका वाष्प टरबाइन चलित Generator. इस प्रकार की जो मशीन होगी इसमें आर्मेचर को घुमाने के लिए जल वाष्प टरबाइन प्रयोग की जाती है। और जल वाष्प बनाएंगे कैसे, तो जल वाष्प को बनाने के लिए कोयला, गन्ने की खोई को ईंधन के रूप में प्रयोग करते हैं और इसे उष्मीय विद्युत बिजलीघर कहते हैं। ITI Study चैनल एक ऐसा चैनल है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको एक ही चैनल के द्वारा बहुत सी ट्रेडों का अनुभव या बहुत सी ट्रेडों का ज्ञान आप एक ही चैनल के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। इसमें आपको अनेक ट्रेडों के बारे में आपको जानकारी भी मिलेगी। इनके नोट्स आपको एक याद करने के लिए एक अच्छी ट्रिक्स के रूप में आपको नोट्स बना के बताते हैं। और अभी आपके ये जो सीबीटी एग्ज़ाम है, जिन लोगों के बैक आई हुई है या जिन लोगों के अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुए हैं, उनके लिए एक क्लासें एमसीक्यूज क्वेश्चंस हैं, उनके बारे में आपको अभी बताया जा रहा है। तो आप उनको ग्यारह बजे से वो क्लास स्टार्ट होती है, तो आप जाके उनके एमसीक्यूज क्वेश्चंस को देखो और सर के द्वारा जो एक्सप्लेन किया गया है वो बहुत अच्छी तरीके से उनको समझाया हुआ है, तो आप उनके वीडियो को ज़रूर देखें। तीसरा है, इसे डीजल इंजन चलित Generator कहते हैं। इस प्रकार की जो मशीन होती है उसमें आर्मेचर होता है, उसको घुमाने के लिए क्या करते हैं कि उसको सीधे ही डीजल इंजन की शाफ्ट से जोड़ दिया जाता है और इसका जो प्रयोग होता है वह सर्वाधिक होता है। तो प्राइम मूवर के आधार पर मैंने आपको जो D.C. Generator है उसको तीन प्रकार का बताया है। एक तो होता है जल टरबाइन चलित, दूसरा होता है वाष्प टरबाइन चलित और तीसरा होगा डीजल इंजन चलित D.C. Generator.
दूसरा जो Generator का वर्गीकरण का प्रकार है उसे उत्तेजना प्रणाली के आधार पर वर्गीकृत किया गया है, इसे एक्साइटेशन मेथड कहते हैं। इस आधार पर जो Generator होता है उसको दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला होता है पृथक उत्तेजित Generator और दूसरा होता है स्व उत्तेजित Generator कहो चाहे Generator कहो। तो पहले पृथक उत्तेजित Generator को देखते हैं। इसे सेपरेटली एक्साइटेड Generator कहते हैं। इसमें क्या होगा, इस प्रकार के Generator या Generator के फील्ड पोल को उत्तेजित करने के लिए बाह्य स्रोत जैसे डीसी बैटरी है और रेक्टिफायर के द्वारा एसी को डीसी में परिवर्तित की गई डीसी की आवश्यकता होती है। और ऐसे Generator में जो उत्तेजक वोल्टेज का मान होता है उत्पादित वोल्टेज के मान से क्या होता है, कम होता है। वापस बता रही हूँ आपको कि पृथक उत्तेजित Generator क्या होता है कि यह एक इस प्रकार का Generator होता है। इसमें क्या होगा, इसके जो फील्ड पोल होंगे उसको एक्साइट यानी उसको उत्तेजित करने के लिए किसी बाह्य डीसी स्रोत की आवश्यकता होती है। वह बाह्य डीसी स्रोत चाहे अपन डीसी बैटरी से भी ले सकते हैं या जो रेक्टिफायर होता है वह एसी को डीसी में चेंज करता है, तो वो वाली डीसी अपन उसमें परिवर्तित की हुई डीसी को उपयोग में लेकर के इसकी जो फील्ड कॉइल होती है या जिसकी जो फील्ड पोल्स होते हैं उसको एक्साइट किया जाता है। इस कारण से इसको पृथक उत्तेजित Generator कहते हैं। ये देखो इसका डायग्राम बना हुआ है। इस डायग्राम में देखो ये बैटरी लगी हुई है, सिंबल किसका है, बैटरी का है। ये रियोस्टेट लगा हुआ है, ये इसकी फील्ड कॉइल है, ये आर्मेचर है और इसको लोड से कनेक्ट किया गया है। तो ऐसा Generator जिसमें फील्ड पोल को उत्तेजित करने के लिए बाह्य स्रोत की, यानी यहाँ पे देखो बाह्य स्रोत क्या लगा हुआ है आपका, डीसी लगा हुआ है, डीसी की आवश्यकता होती है। दूसरा है आपका स्व उत्तेजित Generator, इसको सेल्फ एक्साइट, सेल्फ एक्साइटेड Generator कहते हैं। इसमें क्या होगा कि जिस Generator में फील्ड पोल को उत्तेजित करने के लिए बाह्य स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है वह स्व उत्तेजित Generator कहलाता है। पृथक उत्तेजित में तो क्या होता है कि इसमें फील्ड पोल को एक्साइट करने के लिए डीसी की या बाह्य स्रोत को डीसी में अपन जो काम में ले रहे हैं उसकी आवश्यकता होती है, लेकिन इसमें क्या होगा, फील्ड पोल को एक्साइट करने के लिए किसी भी बाह्य स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है। और ये जो स्व उत्तेजित Generator होते हैं वे दो प्रकार का होता है, एक होता है स्थायी चुंबक और दूसरा होता है विद्युत चुंबकीय Generator.
तो इसमें पहला अपन देखते हैं विद्युत चुंबक Generator. विद्युत चुंबक Generator क्या होता है? इसमें चुंबकीय क्षेत्र को स्थापित करने हेतु स्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है। स्थायी चुंबक का मतलब परमानेंट मैग्नेट के प्रयोग किया जाता है, जिसे मैग्नेटो या डायनेमो कहते हैं। आर्मेचर में उत्पन्न होने वाला विद्युत वाहक बल आर्मेचर की घूर्णन गति के समानुपाती होगा। वापस बोलो, स्थायी चुंबक Generator में क्या होता है कि इसमें चुंबकीय क्षेत्र को स्थापित करने के लिए स्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है और इन स्थायी चुंबक को मैग्नेटो या डायनेमो कहते हैं। और आर्मेचर में जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है वह आर्मेचर की घूर्णन गति के समानुपाती होता है। ये देखो, इसका स्थायी चुंबक का डायग्राम बनाया हुआ है। इस स्थायी चुंबक Generator के कुछ गुण भी होंगे और कुछ अवगुण भी होते हैं। तो पहले गुण को देखते हैं कि इसमें क्या गुण होता है। बाह्य विद्युत स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है कि जो स्व उत्तेजित Generator होते हैं उसमें किसी भी प्रकार के बाह्य विद्युत स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है। और इसका अवगुण क्या है कि इसमें जो विद्युत वाहक बल का मान होता है उसको परिवर्तित नहीं कर सकते हैं और स्थायी चुंबक को अधिक शक्तिशाली नहीं बनाया जा सकता है। यानी जितनी उसकी दे रखी है आपको पावर, उसी के अनुरूप ही वह काम करेगा, उसको अपने हिसाब से उसको ज़्यादा उसको शक्तिशाली नहीं बना सकते हैं। और कुछ वर्षों के बाद जो स्थायी चुंबक होता है उसकी शक्ति होती है वो क्या हो जाती है, घट जाती है। बार बार उसको काम में लेंगे तो उसकी जो पावर होती है चुंबक की वो क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है, उसकी घट जाती है। या तो उस समय क्या करेंगे, उसको पुनः चार्ज करके उसको वापस काम में लेंगे और या उसके स्थान पर नए चुंबक का प्रयोग करना पड़ता है। तो ये होता है स्थायी चुंबक Generator. तो पृथक उत्तेजित Generator का देख लिया आपने। स्व उत्तेजित Generator को है उसको कितने भागों में बांटा है, दो भागों में बांटा। पहला आपने स्थायी चुंबक के बारे में पढ़ा था और दूसरा है इसका विद्युत चुंबकीय Generator. विद्युत चुंबक Generator क्या होता है? ऐसे Generator में चुंबकीय क्षेत्र को स्थापित करने के लिए विद्युत चुंबक का प्रयोग किया जाता है। यानी इस प्रकार का जो Generator होगा उसमें चुंबकीय क्षेत्र को स्थापित करने के लिए क्या करेंगे अपन, विद्युत चुंबक का प्रयोग करते हैं तथा उसे उसी Generator से उत्पन्न किए गए विद्युत वाहक बल से उत्तेजित किया जाता है। और क्या करेंगे इसमें, जो Generator है उसके अंदर जो ईएमएफ उसमें उत्पन्न हो रहा है, जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा उसी के द्वारा इसको उत्तेजित किया जाता है। इस कारण से इसे स्वचुंबकीय Generator भी कहते हैं। यानी इसमें जो एक्साइटेशन की जो प्रणाली होती है वह अपने आप ही हो जाती है, स्वयं के द्वारा हो जाती है। इस कारण से इसको स्वचुंबकीय Generator कहते हैं।
इनके फील्ड पोल होते हैं वह कास्ट स्टील अथवा कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं, जिससे कि उसे एक बार बाह्य स्रोत से उत्तेजित करने के बाद उसमें कुछ अवशिष्ट चुंबकत्व बचा रहे। क्या होगा, इनकी जो फील्ड पोल होते हैं उसे कास्ट आयरन या कास्ट स्टील से बनाते हैं, जिससे क्या होगा कि एक बार उसको किसी बाह्य स्रोत से अपन उसको उत्तेजित कर देंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, कुछ अवशिष्ट चुंबकत्व बचा रहता है और इसी चुंबकत्व के फलस्वरूप क्या होता है, आर्मेचर के घूर्णन करने पर कुछ विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो सके और यही विद्युत वाहक बल होता है जो फील्ड कॉइल को प्रदान कर दिया जाता है। अब विद्युत चुंबक होते हैं वह Generator होते हैं। विद्युत चुंबकीय जो Generator होंगे वह तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका सीरीज Generator जिसे श्रेणी Generator कहते हैं। दूसरा होता है आपका शंट Generator जिसे शंट Generator, इंग्लिश में भी उसको शंट Generator ही कहेंगे। और तीसरा होता है आपका कंपाउंड Generator जिसे कंपाउंड या यौगिक Generator कहते हैं। अब इनके बनावट कैसी होती है, इसमें फील्ड कॉइल किस प्रकार से लगाई जाती है, फील्ड कॉइल को कैसे टर्न दे करके बनाते हैं, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। और आज की क्लास में मैंने जो आपको क्लासिफिकेशन D.C. Generator का बताया है उसको आप अच्छे सही ढंग से उसको पढ़ें और अपने नोट्स के रूप में भी आप इसको अपने साथ रख सकते हैं। ITI के साथ यदि आप कोई भी अदर कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये नोट्स हैं जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो ये आपको एक शॉर्ट के अंदर नोट्स में जो आपको बता रही हूँ उनको आप याद रखें और साथ में एक कॉपी पेन लेकर के भी बैठें और उनको उनके साथ साथ में नोट करते रहें, क्योंकि टेक्निकल जो पढ़ाई होती है वो एक बार समझ में आ जाती है, परंतु उसको आपको लिख के भी आपको याद करना पड़ता है। एक बार आप किसी चीज़ को आपने लिख लिया तो आप उसको भूलोगे नहीं। तो आज की क्लास का यहीं पे समापन करती हूँ। Thank you for watching my video.